ओम स्री गनेशाय नमदोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्डिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 जून सौंबार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और उबहत्तर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभवना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टी कोण से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेत्र से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेत्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रिकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिती आपके विपरीत हो सकती है दिल करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय है इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परिशानी हो सकती है इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुभव व्यक्ति से सला लेने की आवशक् जिससे सारारिक तथा मांसिक रूप से आज आप एस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं, परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं, शकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा, या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं, परिवारिक जीवन में आज चिंताओं बहार आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे, प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं, दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं, मन के अन प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सान अनभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शांती, सदबाब, रोमान्स आदी का आज समावेश होगा दोस्तों आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं अज़ापका वयवसाय केरिएर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेतर में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शै करिमियों का आज आपको भरपूर शैयोग प्राप्त होगा, जिससे सभी कार रहे हैं, बहुती आसानी से पूरे होगे, दोस्तों आपको अपने करियर और बिजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी, आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे, यह दो दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं। साथी साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं। कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाएं बनाएंगे जिन में उनको अवस्चे ही सफलत प्राप्त होगी। नोकरी कनने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं। दोस्तों बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं। दोस्तों आज आपके स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा। यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुष्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदिशे निरवत्र होने के बाद भगवान शिव को जल में सफेद तिल मिलाकर अर्पित करें और साथी साथ महा मिर्द्विजय मंत्र का एक सो आठ बार जाप आप रुद्रक्ष की माला से अवश्य करें ज्या दोस्तो ऐसा करने मातर शेही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशन योकांत करेंगे और आपकी समस्त मनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवास से ही पूर्ण होंगी और आपके सबी कारने बहुत यासानी से बनके चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे द से कमेंट स्बोक्स में जैब हो लेना तवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद